वेलकम बच्चों, आपको आपका गणित की क्लास में स्वागत है। हम लोग कर रहे हैं सीखे गणित कक्षा छः अभ्यास कार्य पुस्तिका और इसके अंतर्गत बच्चों आज हम लोग करेंगे इकाई दो, यानी कि पूर्ण संख्याएँ। इस अभ्यास को आज हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। प्राकृतिक संख्याओं में यदि शून्य को भी सम्मिलित कर लिया जाए तो वे सभी संख्याएँ पूर्ण संख्याएँ कहलाती हैं। निम्न कथनों को पढ़कर उनके सम्मुख बने कोष्टकों में सत्य अथवा या असत्य लिखिए। हम जानते हैं बच्चों प्राकृतिक संख्याएँ होती हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, इसी तरीके से क्रम में। और जब हम उसमें ज़ीरो जोड़ देते हैं तो वो बन जाती है हमारी पूर्ण संख्या। आइए अब करते हैं इसके क्वेश्चन। शून्य सबसे छोटी पूर्ण संख्या है तो बिल्कुल सही बात है, शून्य ही सबसे छोटी पूर्ण संख्या है तो ये सत्य हो गया। कोई भी पूर्ण संख्या सबसे बड़ी पूर्ण संख्या नहीं हो सकती, बिल्कुल सही बात है। किसी भी पूर्ण संख्या और शून्य का गुणनफल वही पूर्ण संख्या होती है, ये गलत है क्योंकि अगर हम शून्य से किसी भी संख्या को जब हम गुणा करते हैं तो उसका मान शून्य ही आता है। किसी भी पूर्ण संख्या में शून्य से भाग परिभाषित नहीं है, बिल्कुल सही बात है। दो क्रमागत पूर्ण संख्याओं का अंतर सदैव एक होता है, ये भी सत्य बात है। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर। संख्याओं दो, एक, पाँच, नौ, सात, ज़ीरो को संख्या रेखा पर प्रदर्शित कीजिए। तो यहाँ पर बच्चों हम संख्या रेखा बना लेते हैं, ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं संख्या रेखा, एक, दो, तीन, चार, पाँच करके संख्या रेखा हमारी बनी हुई है। अब हमें सबसे पहले एक पर दर्शाना है तो हमने एक पर दिखा दिया, दो पर दिखा दिया, उसके बाद तीन, चार नहीं है, पाँच है तो पाँच को दिखाया, फिर छः नहीं है, सात है तो सात को दिखाया, आठ नहीं है तो नौ को फिर हमने उसके बाद दिखा दिया। इस तरीके से संख्या रेखा पर ये गिनतियाँ प्रदर्शित हैं। बच्चों आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर संख्या रेखा पर निम्नलिखित योग को दर्शाइए, जैसे तीन प्लस सात। अब संख्या रेखा ये बनी हुई है बच्चों, तीन तो सबसे पहले तीन यहाँ पर आए, उसके बाद सात अंक आगे बढ़ना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी हम दस पर पहुँच गए। तीन और सात का योग भी दस होता है, तो ये करके दिखाया गया। अब हम लोग आगे क्वेश्चन करते हैं, ज़ीरो प्लस ग्यारह, ज़ीरो ये है और यहाँ पर हम ग्यारह संख्या तक आगे बढ़ेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, और यहाँ पर हम ज़ीरो से ग्यारह पर आ गए। फिर देखिए हमारा और इसका उत्तर भी हमारा ग्यारह ही आया। अगला देखिए, तीन प्लस पाँच प्लस आठ का दिखाना है संख्या रेखा पर, तो सबसे पहले हम चले तीन पर, उसके बाद पाँच बढ़ेंगे, एक दो तीन चार पाँच आठ पर आ गए, ये देखिए यहाँ पर हम आठ पर आ गए। फिर इसके बाद है आठ आगे बढ़ेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और हम आ गए सोलह पर। तीन पाँच और आठ का योग भी हमारा सोलह ही होता है। तो इस तरीके से संख्या रेखा पर इनको हमने जोड़ यहाँ पर किया। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर हमें करना है निम्नलिखित गुणनफल को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना है। सबसे पहला है तीन गुणे पाँच बराबर पंद्रह, तीन पच्चीस पंद्रह होता है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले तीन को पाँच बार करना है, यानी तीन तीन, ये देखिए एक बार तीन चले, फिर दो बार तीन चले, तीन बार, चार बार और पाँच बार, हम यहाँ पर पंद्रह पर पहुँच गए। इसी तरीके से अब हमें करना है दो को पाँच बार, यानी दो पर जीरो से दो पर आए एक, दो, तीन, चार और पाँच, और हम पहुँच गए दस पर, दो पंचे दस। इसी तरीके से हमारा अगला है जीरो गुणे तीन, यानी जीरो पर तीन बार करना है तो जीरो तो ये हो गया, और इसी पर तीन बार हमको करना है तो जीरो और फिर एक, फिर दो, फिर तीन, और यहाँ पर हम, हमारा उत्तर क्या हुआ, शून्य हुआ, क्योंकि हम शून्य पर ही रहे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं में पहली तथा पहली व तीसरी का योगफल बाईस दिया हुआ है, तीनों संख्याएं बताइए। तो मध्य संख्या नहीं हमारे पास है, तो पहली और दूसरी संख्या को जोड़कर भाग देते हैं तो हमारा जो है निकलती मध्य की संख्या, यानी बाईस हमारा योगफल कितना है, बाईस से पहले और तीसरा का, तो बाईस बटे दो काटेंगे, दो इक्कन दो और दो इक्कन दो, यानी ग्यारह आ जाएगा। तो तीनों संख्या के मध्य की संख्या हमने निकाल ली ग्यारह, तो इसके दस, ग्यारह, बारह, यानी तीनों हमारी संख्याएं, तीन क्रमागत पूर्ण संख्याएं हमारी ये हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं बच्चों। <clears throat> दिए गए विकल्पों में उचित विकल्प छांटकर रिक्त स्थानों को भरिए। संवरक प्रगुण, क्रम विनिमय, साहचर्य प्रगुण, योग का तत्समक अवयव, इन्हीं को हमें इसमें भरना है। तो सबसे पहला है दो पूर्णांकों के योग पर संख्याओं के क्रम का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ये पूर्ण संख्याओं में योग का प्रगुण है कौन सा, क्रम विनिमय। जब हम क्रम संख्याओं को, पूर्णांकों को जब हम जोड़ते हैं तो उसका आगे पीछे कर लेते हैं, लेकिन उसके प्लस में कोई भी डिफरेंस नहीं पड़ता है, तो ये क्रम विनिमय प्रगुण है। किसी पूर्ण संख्या में जीरो जोड़ने पर योगफल वही होती है। यहाँ जीरो है, क्या है, योज्य है जीरो। फिर उसके बाद आता है दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल सदैव पूर्ण संख्या होता है। यह पूर्ण संख्याओं में गुणन संक्रिया का संवरक प्रगुण है। फिर अगला डी है तीन पूर्ण संख्याओं को जोड़ते समय किन्हीं दो के समूह पहले बना लेने से योगफल में कोई अंतर नहीं पड़ता। जैसे तीन संख्या है तीन पाँच आठ है, तीन संख्या है तीन पाँच जोड़ा या पाँच और आठ को जोड़ा, यानी इसके जो जोड़ पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। पूर्ण संख्याओं में ये योग संक्रिया का साहचर्य प्रगुण है। तो इस तरीके से बच्चे ये काफ़ी आसान था। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। यहाँ पर निम्नलिखित गणितीय संक्रियाओं को सामने दिए गए प्रगुणों से सुमेलित कीजिए। ये आपकी जो भी आपने खाली जगह ऊपर भरी है उससे भी रिलेटेड है। जैसे यहाँ पर देखिए दो प्लस तीन है, फिर तीन प्लस दो है, तो यहाँ पर क्या है, योग का जो उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता संख्याओं का अगर हम क्रम विनिमय बदल देते हैं तो यानी ये क्या हो गया हमारा योग का क्रम विनिमय प्रगुण। फिर दूसरा देखिए दो गुणे तीन या तीन गुणे तीन, उसका आंसर सेम ही आएगा, तो ये क्या है गुणन का क्रम विनिमय प्रगुण है। फिर इसके बाद तीन गुणे एक, एक से जब गुणा किया तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर देखिए गुणन का तत्समक अवयव, वही आंसर प्राप्त होता है। ज़ीरो प्लस सिक्स, ज़ीरो जब जोड़ेंगे सिक्स में यानी कि सिक्स ही आंसर आएगा, ये है योग का तत्समक अवयव। चार प्लस पाँच प्लस छः, चार प्लस पाँच प्लस छः, यहाँ पे देखिए चार को अलग करके पाँच और छः को पहले जोड़ा गया, फिर दोबारा से चार और पाँच को जोड़कर छः लोग को अलग कर दिया गया। तो यानी ये जो हमारा है ये क्या है, योग का साहचर्य गुण है, इसके योग करने पर उसके उत्तर में कोई फर्क नहीं पड़ता है। फिर इसके बाद है आठ गुणे जीरो, यानी यहाँ पे आठ जीरो से किसी भी संख्या को गुणा करते तो जीरो ही आता है। ये शून्य का गुणन प्रगुण है, इसको यहाँ से इसको यहाँ पे मिला देंगे। इसके बाद है पाँच गुणे छः प्लस सात, पाँच गुणे छः प्लस पाँच गुणे सात, ये हमारा क्या है, गुणन का वितरण प्रमुख प्रगुण है। आठ को भाग किया एक से, यानी ये आठ, ये क्या है, एक से भाग का प्रगुण। आ जीरो भागा आठ यानी इसका आंसर जीरो ही आएगा, ये शून्य में भाग का प्रगुण है। फिर दो गुणे तीन बराबर छः है, ये क्या गुणन का संवरक प्रगुण है। इस तरीके से बच्चों ये पूर्ण संख्याओं का हमारा बहुत छोटा सा अभ्यास था जिसको हम लोगों ने कर लिया है। आप कक्षा में भी इसको अच्छे से कर चुके हैं, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये बिल्कुल भी कठिन नहीं लगा होगा। और अभ्यास के लिए आप अपनी रफ कॉपी लेकर बैठिए और फिर से इसको दोहराइए। तो बच्चों मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Thank you.